सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल सैविसिंग को और प्रेस करें बेल आइकन पर सारे लेडिस यूसफुल अपडेस अब से पहले जानने के लिए और ये बिल्कुल फ्री है हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो मार यूटूब चैनल सैविसिंग दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप के लिए पके हुए केले का वो उपाय बताएंगे जो आपके चेहरे की धिली स्किन को टाइट करके पहले से अधिक जवान बना देगा और इसके साथ ही जुरिया भी कायब हो जाएंगे इस उपाय के इस्तमाल से पहले ये जान लेना जरूरी है कि पका केला हमारी तुचा के लिए आखिर क्यों फायदे मन होता है इस संदर में हम आपको बताना चाहेंगे कि पके हुए केले में पावरफुर मोश्राइजिंग एजेंट मुझूद होते है जो हमारी तुचा की नमी को लुटा कर उन्हें मुलायम और कोमर बनाने में मदद करते हैं इस में पोटेशियम के सासाथ विटामिन E और विटामिन C जैसे मेनरल भी प्रकर्तिक रूप से मजूद होते है जो हमारी तुच्छा की स्किन को एजिंग से बचाते हैं और इस उपाय को बनाने के लिए हमें तीन चीजों की जुरत होगी पहला है एक पका हुआ केला, दूसरा ताजी दही और तीसे संत्रे का रस इसे त्यार करने के लिए सबसे पहले एक पके हुए केले को फोक या चमच की मदद से अच्छी तरह पीस ले अब इसमें एक बड़ा चमच ताजा दही मिलाएं और उतनी ही मातरा में संत्रे का रस फिर इस मिश्ण को अच्छी तरह से मिलाएं और अपने चेहरे पे लगाएं लगबग आधे से एक घंटे तक रखने के बाद इसे ठंडे पानी से थो ले सफता में केवल दो या तीन बार इस उपाय को इस्तमाल करने से आपकी तचा की जुरिया और धीलापन कायब हो जाएगी और आपके स्किन पहले से ज्यादा टाइड ग्लोइंग और जवाब बन जाएगी तो फ्रेंट्स उमीद करते हैं हमारी इंफर्मेशन आपको पसंद आई होगी पसंद आने पर इसे लाइक को शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू प्रेंट्स